किसी ने क्या शानदार बात कही है कि भगवान ने इस धरती पर माँ को इसलिए बनाया है क्योंकि भगवान तो आपसे मिल नहीं सकते, तो वह माँ के रूप में घर में ही रहते हैं। Hi, this is Shivam, welcome to my channel backbencher. चलिए स्टार्ट करते हैं। यह बात है एक छोटे से बच्चे की जिसकी माँ एक दिन खूब रोती है। तभी उसका एक छोटा सा बेटा आकर उसे पूछता है, माँ तू क्यों रो रही है? उसकी माँ कहती है, जब तुम राजा बन जाओगे तो तुम अपनी माँ को भूल जाओगे, क्योंकि जो राजा के पद पे रहता है उसका ना तो कोई रिलेटिव रहता है, ना माँ रहती है, ना बेटा रहता है, ना बाप रहता है, सब कुछ उसकी प्रजा ही रहती है। इस पर उसका बेटा कहता है, माँ भला मैं क्यों राजा बनूंगा? फिर माँ कहती है, बेटा जिसके सामने के दांत इस आकार के रहते हैं वह राजा बनता है, और तुम्हारे दांत की रचना भी राजा बनने के संकेत देती है। उसका बेटा छोटा रहता है और थोड़ी देर ये सोचता रहता है। उसे उसकी माँ का दुख बर्दाश्त नहीं होता। फिर वह बाहर जाता और पत्थर से अपने दोनों दांत को तोड़ देता। फिर वह अंदर जाके बोलता है, माँ अब तू रो मत, यह देख मेरे दांत, अब मैं राजा ना बन पाऊंगा। इस पर उसकी माँ उसके गले लगकर खूब फूट फूट कर रोती है। वह बालक अपनी माँ से कहता है, माँ जिस दिन मैं तुझे भूल जाऊं वह दिन मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा। अच्छा, क्या आप जानते हैं कि यह जो बालक है वह कौन है? chanakya का नाम सुना है, जिसे हम कौटिल्य भी कहते हैं। ये जो कहानी थी ये chanakya के बचपन की कहानी थी। चलिए, ऐसी बहुत सी कहानी आपने सुनी होंगी, पर आज हम चर्चा करेंगे उस पर जो हमारे लिए आज भी हमारे बारे में ही सोचती है, यानी कि हमारी माँ। हमारी माँ हमारे लिए टिफ़िन लगाती थी जब बचपन में जब हम स्कूल जाते रहे। फिर हम माँ हमारी टिफ़िन लगाती थी जब हम कॉलेज जाते रहे, और अब भी वह टिफ़िन लगाती जबकि हम ऑफिस जाते हैं। पर हम आज भी गुस्सा हो जाते हैं जब माँ हमसे कुछ काम बोलती है। आजकल इतनी बिजी दुनिया में हमारे पास टाइम ही तो नहीं है, दिन में सिर्फ 24 घंटे ही तो मिलते हैं। उसमें भी अगर हम माँ बाप को टाइम देने लगे फिर तो हो गया। अब इतने से टाइम में हमें फ्रेंड्स को भी तो टाइम देना है, और फिर गर्लफ्रेंड को भी टाइम देना है। फिर जब थोड़ा सा टाइम बचेगा तो फिर मोबाइल भी तो चलाना है, फिर यूट्यूब भी चलाना है, टिकटॉक भी चलाना है। खैर टिकटॉक तो अभी बंद हो गया है। फिर पबजी खेलना है भैया अब तो, है ना। अब टाइम तो नहीं है यार। लेकिन एक रिक्वेस्ट है दिल से, कम से कम जिस दिन आप जिसे चाहते हैं उसका फ़ोन ना आए तो आप उससे बात करना जो आपको चाहता है। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। यार आपको ये बात अगर ज़रा से भी अच्छी लगी हो, कहीं सही लगी हो, तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।